तो हम अकाउंट्स की बात करें ना, अगर हम कॉमर्स की बात करते हैं तो कॉमर्स से ज्यादा से ज्यादा देखा जाता है सर कॉमर्स का मतलब अकाउंट्स है। और अकाउंट्स ना आपको हर एक पहलू को मद्देनजर रख के पढ़ाया जाता है अलग-अलग तरीके से। सबसे पहले हमें जो मेनली पढ़ाया गया था दैट इज था हमारा फाइनेंशियल अकाउंट। फाइनेंशियल अकाउंट। इसके बाद जो हमें पढ़ाया जाता है दैट इज cost account. और जो लास्ट में पढ़ाया जाता है cost account के बाद जो लास्ट में हमें पढ़ाया जाएगा दैट इज मैनेजमेंट अकाउंट। ये तीन तरीके के हमें अकाउंट्स बेसिकली कहें तो ब्रांचेस ऑफ अकाउंट यही सिखाया गया है हमें ग्यारहवीं क्लास में। हम पूरे लाइफ में इसके अलावा भी बहुत सारे पढ़ते हैं, लेकिन बेसिकली वो अकाउंट नहीं होता। अकाउंट के अलावा वो स्ट्रेटेजी बनाने के तरीके, टूल्स बोल सकते हो, जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो गया। Income tax not a part of account, income tax हमारा एक लॉ है जिसे हमने पढ़ा। मैं बड़ी सीधी सी बात करूं, फाइनेंशियल अकाउंट पढ़ाने का आपका उद्देश्य जो है वो है कि आप किसी भी बिजनेस का प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट प्रिपेयर कर दो। यानी मैं कहूं तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप नेट प्रॉफिट निकालो। सर ये पर्पस था हमारा फाइनेंशियल अकाउंट, जो कि हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी सेमेस्टर वन में पढ़ चुके हैं, हम इलेवेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं, हम ट्वेल्थ क्लास में, और आगे कंटिन्यू हमें एक बार और पढ़ने का मौका मिलेगा कुछ बच्चों को। cost account क्यों पढ़ा रहे हैं सर, जब यहां से हमने प्रॉफिट एंड लॉस निकाल ही लिया तो cost account क्यों पढ़ा रहे हैं? क्योंकि आप कॉस्टिंग का मतलब है प्रोडक्ट का कॉस्ट, और ये ज्यादा से ज्यादा रिलेटेड ये वाला चैप्टर होता है, या ये वाला चैप्टर ना आपका फाइनेंशियल अकाउंट, अगर आप ट्रेडर हो तो आपको यही पढ़ने की जरूरत है। सर ट्रेडर का मतलब आप दस रुपए का रजिस्टर ला के आप बारह रुपए में बेच देते हो तो ट्रेडर हो। लेकिन अगर आप रजिस्टर का मैन्युफैक्चरर हो अगर आप रजिस्टर के मैन्युफैक्चरर हो तब आपको प्रोडक्ट का कॉस्ट निकालना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि दस वाला सामान आपने बारह में बेच दिया, आपको पता करना पड़ेगा कि आपको सामान कितने का पड़ा। यानी सर आपको सामान पड़ा आठ रुपए का, अब उसके ऊपर आप डिसाइड करोगे कि आपको दस का बेचना है या नौ का बेचना है। तो सर अगर आपको कोई सामान आठ रुपए का पड़ा तो आपने डिसाइड किया कि इसे हम बेचेंगे, मान लेते हैं लेट एग्जाम्पल नौ रुपए का। ट्रेडर के केस में ऐसा नहीं है कि आपको पता करना पड़ेगा। ट्रेडर के केस में ऐसा रहता है कि आपने सामान खरीदा और आपको पता है टाइम इंस्टेंट पता चल जाता है, लेकिन मैन्युफैक्चरर को बहुत टाइम बाद पता चलता है ये, यानी एक प्रोसेस से होके गुजरना पड़ता है। रॉ मटेरियल पहले लाएगा, रॉ मटेरियल के बाद फिर उसको प्रोसेस में डालेगा, मशीन से फिर बनाएगा, फिर लेबलिंग करेगा, फिर पैकेजिंग करेगा, बड़े सारे प्रोसेस से गुजरेगा, तब जाके पता चलेगा यार इसका तो कीमत हमें आठ रुपए पड़ रहा है। फिर डिसाइड करता है इसे कितना बेचेगा, नौ दस जो भी व्हाट एवर डिमांड। तो हमें कॉस्ट अकाउंटिंग जो बेसिकली जो किया जाता है ना, वो ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेनिफिशियल है जो कि मैन्युफैक्चरिंग के अंदर है, जो कि किसके अंदर है हमारा, मैन्युफैक्चरिंग के लिए। यहां पे हमें प्रोडक्ट की कॉस्ट बताई जाएगी सर, प्रोडक्ट की हमें कॉस्ट बताई जाएगी, या कह लो आप पर यूनिट कॉस्ट बताई जाएगी। यहां पे प्रोडक्ट की कॉस्ट बोल लो, पर यूनिट कॉस्ट बोल लो। जैसे मान लेते हैं कि मेरे पास ना ये पेन है, इस पेन के अंदर भी ना काफी कॉस्टिंग अलग अलग है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ जो है उसका कॉस्टिंग अलग है, इसके ऊपर रबड़ लगा हुआ है कॉस्टिंग अलग है, जो भी इसके अंदर मटेरियल यूज हुआ है उसका कॉस्टिंग अलग है। और सिर्फ हमें एक कॉस्टिंग दिख रहा है। अगर मैं सीधा सा एग्जांपल लूं कि ये कैलकुलेटर है मेरे पास, और इस कैलकुलेटर का मुझे बोला जाए ना कि भैया इस कैलकुलेटर का अंदाजा लगाओ कि कितने का कैलकुलेटर होगा, तो मैं बोलूंगा भाई कैलकुलेटर अगर मैंने दो सौ रुपए का कैलकुलेटर खरीदा है ये, तो मैं बोलूंगा भाई कितने प्लास्टिक प्लास्टिक होगा ज्यादा से ज्यादा बीस से तीस चालीस रुपए का मान लो प्लास्टिक बटन वटन, इसके अंदर डिस्प्ले मान लेते हैं कि बीस रुपए का होगा, साठ रुपए हो गया, और बनाने वाला एक दो रुपए लेगा। तो मैं इसका इस तरीके से कॉस्ट का मेजरमेंट कर सकता हूं, और आप भी करते हैं कॉस्ट का मेजरमेंट। मान लेते हैं आप मैकडी में जाते हैं बर्गर खाने, जब आप बर्गर लेने जाते हैं मैकडी में तो होता क्या है, मान लेते हैं दो सौ रुपए का एक दिया आपको, तो आप बोलते हैं दो सौ रुपये, तो फिर मैंने अगर या आपके किसी फ्रेंड ने आपको एक कमेंट कर दिया कि यार दो सौ रुपये का बर्गर थोड़ी है, दो सौ रुपये तो बस यहाँ बैठ रहे हैं इसलिए है। बाकी चीजों को अगर नोटिस करें तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि कॉस्टिंग ज्यादा होगी। आपसे अगर पूछा जाए कि भैया आप दोस्तों में बातें कर रहे हो कि कितने का बर्गर होगा, आप बोलेगा बंद कितने का आएगा, दस रुपए का मान लो, बहुत बढ़िया लगा दिया, पंद्रह का एक बंद मान लो। टिक्की लगा लो, इसमें कितने का टिक्की होगा, जितना भी बढ़िया से बढ़िया मान लो, आलू लगाया होगा उसने पांच रुपए का आलू, बीस पच्चीस का बनता है, भाई ये तो हमसे दो सौ रुपए ले रहा है, तो अपने ब्रांड के पैसे ले रहा है।
लेकिन ना वहाँ पे आप एक चीज मिसिंग कर जाते हो। जैसे आपने एंट्री किया, आपको एसी के अंदर बैठाया गया, वहाँ चेयर पे बैठे आप, चेयर पे डेप्रिसिएशन लग रहा है, एसी में बैठे, बिजली का बिल आ रहा है, स्टाफ सर्व कर रहा है, तो वो सारी चीजें आप नहीं कर सकते, वो सारी चीजें आप डिटरमाइन ही नहीं करते हो एक तरीके से। तो कॉस्टिंग यही सिखाता है कि हमें ईच एंड एवरी एलिमेंट को हमें देख के फिर प्रोडक्ट का टोटल कॉस्टिंग निकाला जाएगा। तो ये हमें पढ़ेंगे किसके अंदर सर, सेमेस्टर फोर के अंदर पढ़ने वाले हैं कॉस्ट अकाउंटिंग, जो बहुत ही आसान सब्जेक्ट है। अगर बच्चे पूछते हैं सर इनकम टैक्स से कंपैरेटिवली क्या है सर मुश्किल आसान, तो मैं बोलूँगा इनकम टैक्स से तो आसान है। इनकम टैक्स में बहुत सारे लॉज आपको याद रखने पड़ते थे, यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं, उससे काफी इजी है। कुछ बच्चे पूछेंगे सर कॉर्पोरेट अकाउंट भी जिसने पढ़ा होगा कॉर्पोरेट, तो कॉर्पोरेट का भी बहुत इजी है, यानी जब तक आपने पढ़ा है ना अकाउंट्स उन सभी से इजी है। इसका exam आपका मान के चलो जो भी तीन घंटे का आता है, लेकिन टू आवर्स में निपट जाता है आराम से। इसके बाद एक और हमें सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, ये पढ़ाया जाता है हमें सेमेस्टर पांच के अंदर, या फिर पढ़ाया जाता है program वाले को सेमेस्टर छह के अंदर, मैनेजमेंट अकाउंट। मैनेजमेंट अकाउंट हमारा अगला स्टेप्स होगा। तो पहले फाइनेंशियल अकाउंट हमें क्यों पढ़ाया गया था, ताकि हम ऑर्गेनाइजेशन का क्या निकाल पाए, प्रॉफिट या लॉस। cost account क्यों पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि मैन्युफैक्चरर को वो कितने का पड़ रहा है जो बना रहा है कॉस्ट, उसकी कॉस्टिंग। सर मैनेजमेंट अकाउंट क्यों होगा? अब मैनेजमेंट के अंदर लिया जाता है फैसला। आप जानते हो कि मैनेजमेंट क्या काम करता है, अच्छे से आपको पता होना चाहिए कि मैनेजमेंट लेता है हमेशा फैसला कि ये काम करना है या फिर ये काम नहीं करना है। जैसे बड़ा सिंपल सा एग्जांपल है कि आप डिस्प्ले की मोबाइल फोन की बात करो तो सारे डिस्प्ले कौन बनाता है मोबाइल फोन के, मैक्सिमम अगर मैं बात करूँ, आपका आईफोन हो चाहे आपका कोई और अदर फोन हो, तो आपने भी इनफैक्ट सुना होगा सभी का ज्यादा से ज्यादा डिस्प्ले मैन्युफैक्चर करने का काम है सैमसंग का है। या फिर आप बड़ी सीधी सी बात है, आप कोई लैपटॉप लेते हो, लैपटॉप के अंदर हार्ड डिस्क देखोगे ना तो किसका हार्ड डिस्क होगा, या तो डब्ल्यू डी का होगा या आपका किंगस्टन का हो गया, मतलब तीन चार ब्रांड है उन्हीं का होगा। या लैपटॉप ले लो, आप दो ही प्रोसेसर यूज कर सकते हो ना, तीसरा तो मैंने नहीं सुना मार्केट में, या राइजन होगा या फिर इंटेल होगा, दो ही होगा। लेकिन सर लैपटॉप तो आपने एचपी का लिया है, तो एचपी कंपनी क्या ऐसा नहीं कर सकती कि खुद अपना प्रोसेसर बना ले? या मोबाइल फोन में भी देखते तो प्रोसेसर और किसी कंपनी का, तो एचपी कंपनी ने भी ऐसा कोशिश जरूर किया होगा कि हम अपना प्रोसेसर बनाएँगे, लेकिन वो उससे ना तो बेहतर बना पाए और खर्चा क्या आ रहा होगा, कॉस्टिंग ज्यादा आ रही होगी। तो उसने एचपी कंपनी ने फैसला लिया, उसके मैनेजमेंट ने एक डिसीजन लिया कि हम इसको बाहर से खरीदेंगे, हम सिर्फ अपना ब्रांडिंग और कुछ एक पार्ट्स डालेंगे। दैट इज मैनेजमेंट. ये है मैनेजमेंट का डिसीजन, जो कि हम किसके अंदर सीखेंगे सर, आगे आने वाले सेमेस्टर में।
तो हमारा कॉस्ट है, सिलेबस को भी समझ ले कि सिलेबस क्या है। काफी बच्चे कंफ्यूज थे कि सर सिलेबस हमारे जो du से जो आया है सिलेबस वो बिल्कुल अलग सिलेबस है, और मैंने एक थोड़ा सा इंट्रो में बताया था वो अलग सिलेबस है, तो मैं सिलेबस का भी आज बता दूं कि क्या क्या आपका सिलेबस रहने वाला है। तो अगर हम सिलेबस की बात करें ना, बड़ी सिंपल सी बात है सर। सिलेबस मैं यहां मार्क्स के साथ बता दूंगा, जो प्रायोरिटी बेसिस पे मैक्सिमम टू मैक्सिमम मार्क्स पे रहता है मैं उसकी बात करूंगा, ठीक है ना। जो मार्क्स के ऊपर रहता है मैं उसकी बात करूंगा। आपके टोटल 11 चैप्टर है, आपके बुक में टोटल 11 चैप्टर है। सबसे पहले बुक कौन सा पढ़ाओगे, कैसे लोगे, तो मैं अगर बुक की बात करूं ना, तो जो मैं बुक बताने वाला हूं आपके कॉलेज में भी मैक्सिमम वही चलता है। वैसे हालांकि कॉलेज के अंदर जैसे कि आपका उसमें था ना, इनकम टैक्स में दो राइटर थे जिनका फेमस था, इसी तरीके से यहाँ पे दो है आपका। एक है महेश्वरी मित्तल, एस एन महेश्वरी मित्तल या महेश्वरी मित्तल कह रहा हूं। एक है सर हमारा महेश्वरी मित्तल बुक, चाहे बच्चा किसी भी का हो, program हो, कहीं का भी हो, कैसा भी हो, महेश्वरी मित्तल बुक। दूसरा है हमारा एम एन अरोड़ा। मैं जो प्रिफेयर करूंगा बुक, वो मैक्सिमम मैं जो क्वेश्चंस करवाऊंगा वो महेश्वरी मित्तल से करवाऊंगा। हालांकि एम एन अरोड़ा और महेश्वरी मित्तल में देखोगे तो क्वेश्चन आगे पीछे सफलिंग मिल जाता है। तो मैं बेसिस बुक को जो मानूंगा, क्योंकि पता होना चाहिए आपको, महेश्वरी मित्तल। दूसरा सवाल आता है बच्चों का, सर हम बुक पुरानी लेके नहीं ले, मार्केट में नहीं आई नहीं, पुरानी मिल रही है, पिछला एडिशन मिल रहा है, उससे अगला एडिशन मिल रहा है। तो मैं कहूंगा कि महेश्वरी मित्तल जो आप बुक लोगे ना, वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम आप 2021 का एडिशन लेना है आपने, 21 का। आप जब 21 से पहले जाओगे ना, इसके अंदर 21 से पहले, तब सिलेबस के अंदर कुछ और था, और 21 मतलब जिसने 21 में पेपर दिया है, और अब सिलेबस के अंदर थोड़ा चेंजेस है। चेंजेस का मतलब कुछ चैप्टर कट गए हैं, डिलीट हो गए हैं। तो आप 2021 का ले सकते हो, और मे बी शायद आप 2000, मेरे को आइडिया नहीं है, 2020 का आप चैप्टर मैच कर लेना, मिल जाएगा 2020। यानी पुरानी बुक कॉस्टिंग में बिल्कुल चलने वाली है, ऐसा नहीं है कि आपको नई बुक ही लेनी है। नई बुक ले लो बहुत बेटर है, नहीं मिल रहा तो एक साल पुरानी फ्रेंड से ले सकते हो। तो दोनों मैंने एक पहले एक कंफ्यूजन दूर कर दिया। सर चैप्टर कितने? टोटल 11 चैप्टर है। 11 चैप्टर में पहले चैप्टर की बात करें तो बेसिकली जनरल प्रिंसिपल, और मैंने बोला पहला चैप्टर है सर कॉस्ट शीट।
तो सर जनरल प्रिंसिपल क्या होता है? फ़र्स्ट चैप्टर के अंदर ऑलवेज एक ही बातें बताई जाती है कि अबाउट द पूरा सिलेबस, कि हम इस सिलेबस में क्या पढ़ने वाले हैं, इस सिलेबस को क्यों बनाया गया, कॉस्टिंग क्यों है, नहीं है, ये सारी बातें। उसी पहले चैप्टर जनरल प्रिंसिपल में से, और ज़्यादा से ज़्यादा पहला चैप्टर आप देखोगे तो थ्योरी का मिलेगा आपको। तो उसी में से देखा जाए तो कॉस्ट शीट एक उसमें से चैप्टर निकलता है, यानी अगर मैं जनरल प्रिंसिपल बोलूँ या जो भी आप नाम ले, जो भी आपके दे रखा हो, तो मैं उसको बोलूँगा कॉस्ट शीट। सर इसमें से exam में सवाल पूछा जाता है, इसमें से ना exam में सवाल पूछा जाता है। कितने नंबर का इसमें से exam में सवाल पूछा जाता है, मैं मार्क्स भी साथ के साथ लिख ही देता हूँ ताकि आपको पता चले। इसमें से सवाल आपका आ सकता है सात से दस नंबर का। 75 का मार्क्स का exam आता है। अब देखो मार्क्स का कुछ ऐसा है कि du का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न अभी धीरे धीरे ठीक होगा। किसी का 55 का 55 का भी आया था, किसी का 75 का आया था, किसी का 100 का भी आ गया है। तो वो डिपेंड करता है कि भैया क्या पेपर ले रहे हैं, लेकिन आपका मैं एक 75 एवरेज लेके चल रहा हूँ। सर एक मटीरियल चैप्टर है, नंबर दूसरा मटीरियल, और पहले चैप्टर आज हम स्टार्ट करने वाले हैं। पहला चैप्टर जो कॉस्ट शीट है ना, बेसिकली पी एंड एल सीखेंगे। किसका P and L? Manufacturing company का पी एंड एल सीखने वाले हैं। दूसरा है मटीरियल। सर इसमें से क्वेश्चन कितने का आएगा? इसमें से आप मान के चलो 10 से 15 नंबर का वेटेज रखता है ये चैप्टर। तीसरा है डायरेक्ट लेबर। सर सात नंबर का इसमें से सवाल पूछा जाता है। अब एक है आपका जर्नल ओवरहेड, एक मशीन। ये तीनों चैप्टर ना अलग अलग नाम से दे रखा है, लेकिन मैं एक ही चैप्टर मानूँगा और इसमें से आपका लगभग लगभग तीस नंबर का सवाल आ जाता है कई बार। मैं मैक्सिमम बोल के चलूँगा तीस नंबर। यानी ये वाला जो चैप्टर है ना, मैं यूनिट में नहीं बांट रहा है इसको, यूनिट में बांट के फायदा ही नहीं, आप यूनिट से अपने आप ही अलग कर लीजिएगा उसको कि सर ये यूनिट में ये आता है तो ये यूनिट में ये आता है, हम तो चैप्टर की बात कर रहे हैं सिंपली। तो इसमें तीस नंबर का आपके कॉलेज में भी इंटरनल होगा तो इसमें से सवाल पूछे जाएँगे, जब भी इंटरनल होगा तो सवाल इसमें से पूछे जाएँगे। सर इसके बाद जो है हमारा सिंगल और आउटपुट कॉस्टिंग या job batch costing, single output costing में से सवाल मेरे से पूछो तो ना के बराबर आएगा। हाँ सर, जॉब बैच और कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग में से एक सवाल पूछा जाता है पंद्रह नंबर का। सर प्रोसेस कॉस्टिंग में से भी एक सवाल पूछा जाता है पंद्रह नंबर का। Sir joint product by product मैं मान के चलूँगा इसमें से, और ये वाला कुछ ऐसे चलेगा, नहीं ये वाला ऐसे चलेगा, इन दोनों में से उनका मिक्सर बना के वो सवाल पूछते हैं। सर ऑपरेटिंग सर्विस कॉस्ट और रिकंसिलेशन, रिकंसिलेशन में से सर सवाल आता है टोटल दस नंबर का, लेकिन याद रखिएगा अगर रिकंसिलेशन आ गया तो कॉस्ट शीट नहीं आएगा, कॉस्ट शीट आ गया तो रिकंसिलेशन नहीं आएगा, कुछ ऐसे बनाते हैं वो कॉम्बिनेशन। इसमें से भी आपका सवाल पंद्रह का आता है। तो आप देखो सर ये तो 75 से ऊपर का हो गया, तो 75 का पेपर आता है, लेकिन क्वेश्चन पेपर के अंदर क्वेश्चन डेढ़ सौ नंबर के होते हैं हमेशा।
कैसे डेढ़ सौ नंबर का सर? और वाले भी तो होते हैं। मैं तो ये बोल रहा हूं कि इसमें से सवाल क्वेश्चन पेपर में बनता है। एक बार यूनिट वाइज भी मैं अगर आपको बताऊं कि सर क्या आपके यूनिट वाइज क्या बाइफिकेशन du ने करा हुआ है, मैं वो du का यूनिट वाइज भी आपको दिखा देता हूं सो दैट आपको थोड़ा सा क्लियरिटी रहे। तो मैं एक बार डाउनलोड करके ही वो दिखा देता हूं ताकि बच्चों को कंफ्यूजन ना रहे कि कौन से यूनिट है, हम क्या पढ़ने वाले हैं, वो है भी या नहीं है। काफी बच्चे ना परेशान रहते हैं। आपका जो सिलेबस है वो यूनिट वाइज अलग अलग डिवाइडेड कर रखा है, बांटा हुआ है, तो इसी चैप्टर को मैंने एक सीक्वेंस वाइज दिखा दिया है। मैं देख लेता हूं। देखिए यहां पे मैं अलग से, मुझे विजुअली कराना पड़ेगा, नहीं तो बच्चों को समझ ही नहीं आएगा। चलिए कोई बात नहीं, मैं अलग से विजुअली करा दूंगा, इस पर दिख नहीं रहा तो क्या करें। हमारा आज जो हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे बहुत सिंपल सी बात है, हम करेंगे। और किसी बच्चे का कोई भी डाउट रहता है, क्वेरी रहता है, उसके लिए मैं नंबर लिख देता हूं, यहां WhatsApp करना है। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी रहता है, इस जगह पे आपको WhatsApp करना है। बच्चे कह रहे हैं सर sol रेगुलर सेम होता है, बिल्कुल sol का सिलेबस और रेगुलर का सिलेबस, इनफैक्ट पेपर भी सेम होता है। आप इस बार देखेंगे ना तो कई पेपर भी एकदम सेम आता है, सेम डे पे पड़ता है तो।